Hello students, welcome to Prep IAS. मेरा नाम है मयूरी भागवानी। आज हम डिस्कस करने वाले हैं टेंथ दिसंबर के The Hindu newspaper को। इससे पहले हम लाइव आए थे, लेकिन कुछ टेक्निकल इश्यूज के कारण वो जो लाइव सेशन था वो रुक गया, लेकिन कोई बात नहीं, हम आज का The hindu analysis एक बार फिर से स्टार्ट कर रहे हैं। तो देखो, only 177 days are left for your UPSC prelims 2022। So आप लोग अपनी जो तैयारी है उसको बहुत ही ज़्यादा सीरियस मोड पे अब ले आओ, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं। ओके, हमारे दो कोर्सेज यहाँ पे लॉन्च हुए हैं। ये दो कोर्सेज हैं, एक तो लाइव आंसर राइटिंग को लेकर है और एक है लाइव एसे राइटिंग को लेकर। तो आप अगर चाहो तो आप इनमें एनरोल कर सकते हो। These sessions will boost up your mains preparation also. Okay, आगे बात करते हैं आज के टॉपिक्स की। तो GS 1 में Geography में से हम cyclones के बारे में पढ़ेंगे। GS 2 में Government policies में से Diplomatic boycott के बारे में पढ़ेंगे, Democracy summit के बारे में पढ़ेंगे। Health में हम Bird flu के बारे में देखेंगे, Social Justice में suicides in India को देखेंगे, एंड GS 3 में Economy में से हम देखेंगे Chamundi Hills के बारे में। GS 4 में we have nothing for today. तो देखो, सबसे पहला है डिप्लोमेटिक ओलंपिक बॉयकॉट। तो देखो, हमने इस बारे में इशू को डिस्कस किया हुआ है, एक बार फिर से मैं बता देती हूँ। यूएस ने ये कहा है कि चाइना में होने वाले विंटर ओलंपिक्स में हम Diplomatic boycott करने वाले हैं, यानी कि हम अपने गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को यहाँ पे विंटर ओलंपिक्स में नहीं भेजेंगे बीजिंग में। ठीक है, इन्होंने ये कहीं नहीं कहा है कि ये अपने एथलीट्स को नहीं भेजेंगे। एथलीट्स को नहीं भेजते तो वो एक अलग तरह का बॉयकॉट होता जिसमें बहुत लंबा चौड़ा इम्पैक्ट होता, लेकिन क्योंकि इन्होंने बोला है कि हम अपने एथलीट्स को तो भेजेंगे, मतलब ऐसा क्लियर नहीं कहा है, इन्होंने सिर्फ कहा है कि हम Diplomatic boycott करने वाले हैं। Diplomatic boycott करने का मतलब है गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को नहीं भेजेंगे, एथलीट्स के ऊपर इधर कोई भी क्वेश्चन नहीं है। ठीक है, इसको लेकर चाइना ने क्या कहा है? चाइना के दो स्टैंसेज हैं। पहला स्टैंड है, चाइना कह रहा है कि हमने आपके गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को तो इनवाइट किया ही नहीं है, यहाँ पे कोई ये ऑफिशियल या फिर कोई गवर्नमेंट समिट तो है नहीं, यहाँ पे ओलंपिक गेम्स होने वाले हैं, तो ये जो है एथलीट्स के काम की चीज़ है, आपके काम की चीज़ नहीं है, तो हमने आपको इन्वाइट नहीं किया, तो आप कहाँ से बॉयकॉट कर रहे हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पे ये चाइना ने कही है, दूसरा स्टैंड जो है वो ये है चाइना का कि आपको यहाँ पे पॉलिटिसाइजेशन नहीं करना चाहिए स्पोर्ट्स का। ये कहा है चाइना ने यूएस को कि आपको स्पोर्ट्स का पॉलिटिसाइजेशन नहीं करना चाहिए। और दूसरी चीज़ ये कि आपको यहाँ पे एक कोशिश करनी चाहिए कि यहाँ पे हम एक म्यूचुअल हार्मनी के साथ रह सके, क्योंकि स्पोर्ट्स सिंबलाइज हार्मनी एक्सेट्रा। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे चाइना ने कही है। अब क्या सिर्फ यूएस अकेला है ऐसा Diplomatic boycott करने वाला? तो नहीं, यूएस अकेला नहीं है, यूएस के साथ न्यूजीलैंड यहाँ पे है, ठीक है, कनाडा भी है और इसके साथ ऑस्ट्रेलिया भी है। फ्रांस ने अभी इसको लेकर कुछ भी नहीं कहा है। और दूसरी बात ये कि रशिया ने कहा है कि हम तो यहाँ पे चाइना का साथ देंगे, इनफैक्ट हम खुद आएंगे इनॉग्रेशन करने, हमारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स खुद आएंगे, हो सकता है कि यहाँ के प्रेसिडेंट भी खुद जाएं चाइना इसका इनॉग्रेशन करने। ऑलराइट, अब देखो ऐसा क्यों कर रहा है यूएस ने, क्या रीज़न दिया है, क्यों बॉयकॉट कर रहा है चाइना के ओलंपिक्स को? तो यूएस ने बोला है कि एक तो यूएस चाइना जो है वो हर किसी को सप्रेस करता रहता है, अपने आसपास के रीजन्स वालों को भी सप्रेस करता है और खुद के रीजन में खुद की कंट्री के लोगों को भी सप्रेस करता है, जैसे कि जिनजियांग प्रोविंस में कर रहा है।
ठीक है, जिनजियांग प्रोविंस में उइघुर मुस्लिम्स जो कि एक माइनॉरिटी कम्युनिटी है, इनको यहाँ पे बहुत सप्रेस किया जा रहा है। इनको री एजुकेशन री एजुकेशन कैंप्स में भेजा जा रहा है आफ्टर द डिटेंशन, और इस री एजुकेशन कैंप्स में इनको काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। ठीक है, लेकिन चाइना का यहाँ पे कहना था, चाइना ने पहले तो मना कर दिया कि इस तरह के कोई कैंप्स एग्जिस्ट ही नहीं करते। बाद में चाइना ने ये कहा कि ऐसे कैंप्स एग्जिस्ट तो करते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए इनको भेजा है और कोई रीज़न नहीं है इनको यहाँ भेजने का। ठीक है, तो वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए इनको यहाँ भेजा है, ये चीज़ यहाँ पे कही गई है। तो ये पूरा जो इशू है that is related to diplomatic boycott. Okay, अब यहाँ पे एक और चीज़ है कि अफ्रीका के कई सारे देश हैं जिन्होंने बोला है कि हम तो सपोर्ट करते हैं चाइना में होने वाले ओलंपिक्स का। इसके अलावा रशिया, चाइना के साथ साथ इंडिया ने भी बोला है कि हम भी इसको सपोर्ट करते हैं, हम भी अपने जो एथलीट्स हैं इनको प्रॉपरली भेजेंगे। इन्होंने इनको बॉयकॉट नहीं किया, इंडिया ने बॉयकॉट नहीं किया चाइना के ओलंपिक्स को। ऑलराइट, अब देखो चाइना किस तरह से रिएक्ट कर रहा है ये तो हमने बात कर ली। इसके अलावा यूएस और चाइना के बीच में क्या टेंशन चल रही है, तो देखो यूएस और चाइना के बीच में अभी कुछ समय पहले ही एक वर्चुअल समिट हुई थी। इस वर्चुअल समिट में पता चला कि यूएस ने ये कहा कि हम यहाँ पे कोशिश करेंगे कि जो हमारे बीच में कंपटीशन है ना वो कॉन्फ्लिक्ट में एस्केलेट ना हो जाए। ठीक है, कि कंपटीशन रहे लेकिन कॉन्फ्लिक्ट ना बने, इसकी हम कोशिश करेंगे यहाँ पे। पहली चीज़ ये कही। दूसरी चीज़ ये कही कि हम यहाँ पे हार्मनी लाने की कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे कि एक बहुत बड़ा इशू ना बने, टेंशन ना आए हमारे रिलेशन में। चाइना ने भी कहा कि ठीक है हम भी ऐसी कोशिश करेंगे, और चाइना ने कहा कि हम कोशिश करेंगे कि हम यहाँ पे इक्वल्स की तरह ट्रीट कर पाएँ एक दूसरे को। एक महीना भी नहीं हुआ है इस समिट को हुए और अभी देखो फिर से वापस एक बड़ी टेंशन देखने को मिल रही है इन दोनों के रिलेशन में। तो this is a topic related to international relations और इसमें किस तरह के डेवलपमेंट हो रहे हैं इसको इसको नज़र रखना हमारे लिए ज़रूरी है। ओके, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है bird flu triggers alert in Alappuzha. तो देखो बर्ड फ्लू जो है यहाँ पे अलपुजा एक डिस्ट्रिक्ट है, उसमें देखा गया कि बर्ड फ्लू बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। ठीक है, तो ये बर्ड फ्लू कौन सा टाइप का है, ये है H five N one. H five N one type का यहाँ पे बर्ड इन्फ्लुएंजा देखने को मिला है और यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सिचुएशंस ख़राब हो गई हैं। एक किसान का यहाँ पे केस भी दिया हुआ है, एक पर्सन जो एनिमल हस्बेंड्री करते हैं उनका केस भी दिया हुआ है कि थर्टीन थाउजेंड डक्स उनके पास थी, जिनमें से दस हज़ार डक्स की यहाँ पे डेथ हो गई because of this H five N one virus. तो यहाँ पे ये हमको जानना ज़रूरी है कि एच फाइव एन वन क्या है। इसके अलावा एक और एवियन इन्फ्लुएंजा आया था जिसका नाम था H five N eight virus. ठीक है, तो ये भी था। तो यहाँ पे जो साउथ की जो रीजन है यहाँ पे ये आता रहता है। ठीक है, एच फाइव एन वन वैसे हम इसको इरेडिकेट कर चुके हैं, लेकिन क्योंकि चाइना में ये आया था जून में और उसके रास्ते इंडिया में फिर से आया है ये। ठीक है, तो इसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं बर्ड फ्लू क्या है। तो देखो बर्ड फ्लू जिसको हम एवियन इन्फ्लुएंजा भी कहते हैं। ठीक है, एवियन इन्फ्लुएंजा ये हाईली कॉन्टेजियस वायरल डिसीज है और ये जो है ये फूड प्रोड्यूसिंग बर्ड्स जो हैं उनको सबसे ज़्यादा अफेक्ट करता है। ठीक है, इसमें पेट बर्ड्स और वाइल्ड बर्ड्स दोनों आती हैं। इसके अलावा यहाँ पे मैमल्स, ह्यूमंस ये सभी जो हैं ये एवियन इन्फ्लुएंजा के शिकार हो सकते हैं।
तीन तरह के वायरस होते हैं इन्फ्लुएंजा में भी, ए, बी और सी, जिसमें जो ए है ना, ये यूजुअली क्या होता है कि पहले एनिमल्स को इम्पैक्ट करता है या फिर बर्ड्स को इम्पैक्ट करता है, जूनोटिक है, और उसके बाद फिर ह्यूमंस को इम्पैक्ट करता है। B and C directly humans को इम्पैक्ट कर सकते हैं। ओके, अब एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस के सबटाइप्स भी हैं, जैसे कि एच फाइव एन वन हमने अभी देखा, इसके अलावा H seven N nine, H nine N two, H ten N three, ये सब भी हैं। ठीक है, तो ये डिपेंड किस पे करता है? ये डिपेंड करता है इसका जो क्लासिफिकेशन होता है वायरस का, वो दो सरफेस प्रोटीन्स के बेसिस पे होता है। ये जो है ना, ये सरफेस प्रोटीन है, एच और एन जो है ना, ये सरफेस प्रोटीन है। इसका नाम है हेमाग्लूटिनिन और दूसरे का नाम है न्यूरामिनिडेज। ठीक है, तो ये दोनों जो है ये सरफेस प्रोटीन है और इनके नाम पे ही ये अलग अलग सबटाइप्स बनते हैं। ठीक है, depending upon the amount of sub protein here. Okay, अब पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरी चीज़ ये कि 2019 में ही हमारी जो कंट्री है इंडिया को एच फाइव एन वन से यहाँ पे फ्री घोषित कर दिया था डब्ल्यू एच ओ ने, और डब्ल्यू एच ओ की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है world organisation for animal health. ठीक है, इसके अलावा दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे जो एच फाइव एन वन है ये एक बहुत ही ज़्यादा पैथोजेनिक और बहुत ही ज़्यादा सिवियर काइंड का एवियन इन्फ्लुएंजा है। ठीक है, तो ये याद रखना है, कॉन्टेजियस है, इन्फेक्शियस है और सिवियर तरह का यहाँ पे रेस्पिरेटरी इश्यूज होते हैं बर्ड्स में because of this influenza virus. अब इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है? हमारे देश में एक बहुत बड़ी पोल्ट्री इंडस्ट्री है, इसके ऊपर सीधा असर देखने को मिलता है, मिल सकता है। दूसरा, यहाँ पे फार्मर्स जो है उनको देखने को मिल सकता है कि उनका जो फ्लॉक है, उनकी जो डक्स की या फिर बर्ड्स की पॉपुलेशन है उसमें हाई लेवल ऑफ मॉर्टेलिटी आ सकती है, जिसके कारण ना सिर्फ हमारी इकोनॉमी अफेक्ट कर होगी, दूसरा हमारा सोशल कंडीशन भी इम्पैक्ट होगा, क्योंकि हमारे जो फार्मर्स हैं वो side by side animal husbandry भी करते हैं। अगर उनको इस साइड पे इस तरह की सिचुएशन फेस करनी पड़ती है तो फार्मर डिस्ट्रेस देखने को मिलेगा हमारे देश में, जिसके कारण एक के बाद एक चेन इश्यूज की बढ़ती जाएगी। ठीक है, जैसे फार्मर डिस्ट्रेस देखने को मिला तो यहाँ पे फार्मर सुसाइड्स होंगी, सोशल इशू हो गया। दूसरी चीज़, क्योंकि यहाँ पे फार्मर्स के पास पैसा नहीं है तो यील्ड भी कम आएगी, तो फूड सिक्योरिटी का भी इशू हो गया। इस तरह से एक के बाद एक एस्केलेट हो सकता है ये इशू। ठीक है, अब प्रिवेंशन और इरेडिकेशन के लिए क्या इसके पास मेजर्स हैं हमारे पास? तो एक तो हमको बायोसिक्योरिटी मेजर्स और गुड हाइजीन को इंश्योर करना चाहिए प्रिवेंशन के तौर पर, और इरेडिकेशन के लिए अगर हमको पता चलता है कि हमारी एक huge chunk of the population जो है बर्ड्स की, उसको ये वायरस हो चुका है, तो हमको यहाँ पे कलिंग करनी चाहिए, उनको यहाँ पे मार देना चाहिए, इन्फेक्टेड एंड कॉन्टैक्टेड एनिमल्स को उनकी कलिंग कर देनी चाहिए सो दैट वो इन्फेक्शन और ना फैलाए। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे मेजर आपको पता होना चाहिए Bird flu के बारे में। आगे बात करते हैं Chamundi Hills के बारे में। तो देखो, एक कैंपेन शुरू हुआ है Chamundi Hills को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पे पहले क्या हो रहा था, प्रसाद स्कीम, ठीक है, प्रसाद स्कीम इंप्लीमेंट हो रही थी और प्रसाद स्कीम के अंतर्गत ये Chamundi Hills के आसपास का जो एरिया है उसमें डेवलपमेंट होना था। ठीक है, लेकिन यहाँ पे कई सारे लोग सामने आए हैं, एक्टिविस्ट सामने आए हैं, उन्होंने बोला है कि हमको एक कैंपेन हम स्टार्ट कर रहे हैं Chamundi Hills को प्रोटेक्ट करने के लिए फ्रॉम दीज थिंग्स। ठीक है, हम चाहते हैं कि यहाँ का जो ग्रीन कवर है उसको कोई भी लॉस ना हो।
और इसीलिए इकोलॉजिकल बैलेंस को हम बनाए रखने के लिए यहाँ पे कैंपेन कर रहे हैं Chamundi Hills के लिए। अब ये Chamundi Hills कहाँ पे है? ये मैसूर के पास में पड़ता है। मैसूर एक डिस्ट्रिक्ट है जो टीपू सुल्तान जहाँ से आते थे ना, वो यहीं से आते थे, मैसूर से। तो ये मैसूर कहाँ पे है? साउथ में एक डिस्ट्रिक्ट है। अब थोड़ा सा देख लेते हैं चामुंडी हिल्स के आसपास के रीजन के बारे में। तो एक यहाँ पे चामुंडेश्वर टेम्पल आपको देखने को मिलेगा। ये जो पिक्चर देख रहे हो ये चामुंडेश्वर टेम्पल की है। चामुंडेश्वर टेम्पल में ये जो गॉडेस चामुंडी है उसके आस, अ, उनके नाम पर ये चामुंडेश्वर टेम्पल है। और ये जो चामुंडेश्वर टेम्पल है ये चामुंडी हिल के टॉप पे पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे एक नेचुरल तरीके की एंशिएंट स्टोन स्टेयरवेज देखने को मिलती है। 1008 स्टेप्स यहाँ पे हैं, ठीक है, स्टेयर केस की। इसके बाद यहाँ पे एक नंदी का स्टैचू देखने को मिलता है, नंदी बुल का स्टैचू देखने को मिलता है। नंदी कौन है? नंदी लॉर्ड शिवा का यहाँ पे व्हीकल माना जाता है, ठीक है। ये ब्लैक ग्रेनाइट से बना हुआ एक यहाँ पे स्टैचू देखने को मिलता है। इसके अलावा जो पूरा टेम्पल है ये क्वाड्रेंगुलर स्ट्रक्चर में है, यहाँ आप देख पा रहे हो क्वाड्रेंगुलर स्ट्रक्चर में है। और ये जो है यहाँ पे एक महिषासुर, महिषासुर का भी स्टैचू देखने को मिलता है जो अपने सीधे हाथ में स्वॉर्ड पकड़े हुए हैं, ठीक है। और टेम्पल सैंक्टम के अंतर्गत चामुंडेश्वरी, चामुंडेश्वरी जो, अ, देवी हैं, गॉडेस हैं, इनका यहाँ पे एक स्कल्पचर देखने को मिलता है सैंक्टम सैंक्टोरियम में, ठीक है। तो चामुंडेश्वरी टेम्पल के बारे में हमने देखा। इसके अलावा प्रसाद स्कीम क्या है? तो देखो प्रसाद स्कीम जो है इसका पूरा नाम है national mission on pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive. तो ये है प्रसाद स्कीम। ये बेसिकली सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, यानी कि सेंटर पूरी फंडिंग करेगा और इम्प्लीमेंटेशन करेगा कौन? स्टेट और सेंटर मिलके, ठीक है। यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म जो है इन्होंने इसको लॉन्च किया है 2014-15 में, और इसका ऑब्जेक्टिव था कि जितने भी पिलग्रिमेज और हेरिटेज डेस्टिनेशन है उनका डेवलपमेंट करना। और इसी के अगेंस्ट कैंपेन चल रहा है कि हमको इसका डेवलपमेंट नहीं चाहिए, हमको यहाँ पे इकोलॉजिकल बैलेंस बनाए रखने के लिए चाहिए, ठीक है। ये कह रहे हैं यहाँ के जो लोकलाइट्स हैं। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने की बात की गई थी प्रसाद स्कीम के अंतर्गत, जिसमें रोड, रेल, वाटर ट्रांसपोर्टेशन का करने की बात की गई थी, लास्ट माइल कनेक्टिविटी और बेसिक टूरिज्म फैसिलिटीज़ जो भी हैं वो यहाँ पे इंश्योर करने के लिए प्रसाद स्कीम लाई गई थी, जिसके अगेंस्ट यहाँ पे कैंपेन चल रहा है कि इस जगह पे आप इस प्रसाद स्कीम को इम्प्लीमेंट मत करो, ये कहना है वहाँ के लोगों का। ओके, तो आगे बात करते हैं नेक्स्ट इशू की, more cyclones in Arabian Sea recently, minister tells Rajya Sabha. तो देखो यहाँ पे एक चीज़ सामने आई है, साइक्लोन के बारे में हम डिटेल में नहीं पढ़ेंगे क्योंकि हम वो पढ़ चुके हैं। साइक्लोन बेसिकली क्या होता है, एक लो प्रेशर एरिया होता है जहाँ पे इस तरह से विंड्स इकट्ठी होती हैं और एक कोरियोलिस फोर्स के अंतर्गत एक सर्कुलेटरी मूवमेंट यहाँ पे करने लगती हैं और इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है, जो कि बहुत ही डिस्टेबलाइजिंग, अ, एनवायरमेंटल फिनोमेना है, ठीक है। यहाँ पे एक अनस्टेबल फिनोमेना है ये, और ये जो है लो प्रेशर के आसपास ये सब होता है, ठीक है। तो इसके डेप्थ में मैं ज़्यादा नहीं जाऊंगी। यहाँ पे इशू ये कहा गया है कि ज़्यादा जो इस बार ज़्यादा जो साइक्लोन आए हैं वो अरेबियन सी में आए हैं rather than Bay of Bengal. ये बहुत अनकॉमन सी चीज़ है। यूजुअली क्या होता है, बे ऑफ बंगाल में ज़्यादा आते हैं। अ, क्यों आते हैं ज़्यादा साइक्लोन बे ऑफ बंगाल में, इसको भी हम देखेंगे। लेकिन इस बार क्या हुआ है, अरेबियन सी में ज़्यादा साइक्लोन आए हैं। इसमें, अ, जो है इम्पैक्ट की अगर मैं बात करूँ तो इम्पैक्ट अरेबियन सी में जब आए ज़्यादा cyclones तो उसका इम्पैक्ट इंडिया पे नहीं पड़ा। क्यों नहीं पड़ा? क्योंकि यूजुअली क्या होता है, इस तरह से हमारी ट्रेड विंड्स चलती हैं। ओके, इस तरह से हमारे जो ट्रॉपिक्स वाला रीजन है उसमें अगर मान लो यहाँ पे इंडिया है और यहाँ पे आता है कोई साइक्लोन तो वो इस तरफ जाएगा ना, इस तरफ, मतलब कि वो अपने वेस्ट की तरफ मुड़ेगा। तो इसके कारण यमन, ओमान, इन रीजन्स पे असर पड़ता है अरेबियन सी में अगर कोई साइक्लोन आता है तो। वहीं बे ऑफ बंगाल में अगर कोई साइक्लोन आता है तो इस तरह से यहाँ पे इम्पैक्ट पड़ता है हमारे कोस्ट पे, हमारे जो ईस्टर्न कोस्ट है उनके ऊपर, समझ गए। तो ये मेजर चीज़ें यहाँ पे बताई हुई हैं। ऑलराइट, इसके बाद हम थोड़ी सी बात करते हैं अरेबियन सी cyclones की। तो देखो साइक्लोनिक एक्टिविटी जो है अरेबियन सी पे थोड़ी कम इंटेंस होती है रैदर देन जो बे ऑफ बंगाल पे होती है। बे ऑफ बंगाल पे इंटेंसिटी ज़्यादा रहती है। दूसरी चीज़ ये कि लास्ट 120 ईयर्स में लगभग 14% जो साइक्लोन आए हैं वो यहाँ पे अरेबियन सी में आए हैं और 23% ऑफ द सीवियर cyclones जो है वो अरेबियन सी में आए हैं। तो मतलब शेयर बहुत कम है, बाकी मेजोरिटी जो है 80% के आसपास वाले जो साइक्लोन हैं वो जाते हैं बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। अब रिलेटिवली अरेबियन सी के जो साइक्लोन होते हैं वो वीक भी होते हैं। क्यों वीक होते हैं इसकी भी बात करेंगे। और यहाँ पे गुजरात कोस्ट लाइन जो है इसके आसपास थोड़ा बहुत स्ट्राइक करते हैं अगर इंडिया में स्ट्राइक कर रहे हैं तो, वरना फिर इंडिया से पास ही हो जाते हैं, यमन ओमान के पास में ये स्ट्राइक करते हैं, ठीक है। तो इनका डैमेज कम होता है इनके कारण, क्यों? क्योंकि इतने इंटेंस नहीं होते। इसका भी एक बड़ा रीजन है। देखो cyclones के बारे में जब आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा cyclones के बनने की एक मेजर कंडीशन ये है कि टेम्परेचर अच्छा होना चाहिए, 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास यहाँ पे टेम्परेचर होना चाहिए सी सरफेस का। इतना टेम्परेचर अरेबियन सी में बन नहीं पाता, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी रिवर्स वगैरह भी गिरती है तो इसलिए इतना टेम्परेचर बन नहीं पाता। इसके कारण भी साइक्लोन यहाँ पे कम बनते हैं, ठीक है, और बनते हैं तो ज़्यादा वीक, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं बन पाते। अब देखो यहाँ पे आप देख रहे हो ये वर्ल्ड मैप, इस तरह से यहाँ पे ये देखो ये है हमारा भारत, और यहाँ पे आते हैं बे ऑफ बंगाल से, यहाँ पे आते हैं अरेबियन सी से जो साइक्लोन है वो, ठीक है। तो यहाँ पे कम इम्पैक्ट करते हैं, यहाँ पे ज़्यादा। ये जो है ये बता रहा है कि किस तरह से यहाँ पे विंड्स चल रही हैं और किस तरह से यहाँ पे ट्रॉपिकल cyclones आते हैं। ओके, अब बे ऑफ बंगाल वाले जो साइक्लोन है वो ज़्यादा इंटेंस क्यों होते हैं? एक तो है टेम्परेचर डिफरेंस का इशू, ठीक है। लो प्रेशर सिस्टम जो है साइक्लोन का वो टेम्परेचर डिफरेंस से बनता है, ठीक है। और जो बे ऑफ बंगाल है वो ज़्यादा वार्मर रहती है अरेबियन सी से, ठीक है, पहली चीज़ तो ये। तो क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है बे ऑफ बंगाल में, इसीलिए इंटेंसिटी ज़्यादा होती है साइक्लोन की। दूसरी चीज़ है सी सरफेस टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी। बे ऑफ बंगाल जो है वो ज़्यादा रेनफॉल, ज़्यादा इनफ्लो देखता है फ्रेश वाटर का, ठीक है। तो यहाँ पे एक तो चीज़ ये है, दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे वार्म वाटर मिक्स होता रहता है कूल वाटर से। तो देखो रिवर से वार्म वाटर आता है और वो मिक्स होता रहता है यहाँ पे ओशन सरफेस से, इसके कारण सी सरफेस टेम्परेचर बढ़ जाता है। दूसरी चीज़ ये कि अरेबियन सी जो है यहाँ पे स्ट्रॉन्गर विंड्स देखने को मिलती है, जो हीट जो है ना उसको डिसिपेट कर देती है। अगर ये अरेबियन सी में हीट जमा हो गई मान लो, ठीक है, और यहाँ पे हीट जमा होने के कारण साइक्लोन बनना चाहिए, साइक्लोन बन गया, लेकिन यहाँ पे इतनी तेज़ हवाएं चलती है, विंड्स इतनी स्ट्रॉन्ग है, ट्रेड विंड्स, कि यहाँ पे हीट डिसिपेट हो जाती है, ठीक है। तो हीट डिसिपेट हो जाने के कारण टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और यहाँ पे साइक्लोन बहुत इंटेंस नहीं हो पाता। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे लैंडमास नहीं है, बहुत ज़्यादा लैंडमास नहीं है पैसिफिक और बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। तो इसीलिए ये, क्योंकि एक चीज़ ये भी आपको पता होगी, साइक्लोन जो होते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन, इनका फ्यूल क्या होता है, इनका फ्यूल होता है मॉइस्चर। अगर लैंड सरफेस बीच में आ जाता तो यहाँ पे इनको मॉइस्चर कट हो जाता और साइक्लोन जो है वीक नहीं, वीक हो जाता, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं रह पाता। क्योंकि बे ऑफ बंगाल और पैसिफिक ओशन के आसपास यहाँ पे ज़्यादा लैंड नहीं है, इसीलिए ये जो साइक्लोन रहते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहते हैं, ठीक है। वहीं अरेबियन सी के आसपास काफ़ी ज़्यादा लैंड है, इसीलिए यहाँ पे जो साइक्लोन है वो इतने स्ट्रॉन्ग नहीं बन पाते, ठीक है, क्योंकि मॉइस्चर का जो सप्लाई है वो कट हो जाता है। इसके अलावा cyclone from the Pacific Ocean भी आते हैं। पैसिफिक ओशन क्योंकि इंडियन ओशन से जुड़ा हुआ है, यहाँ देखो तो यहाँ पे आता है पैसिफिक ओशन और यहाँ पे है इंडियन ओशन, तो यहाँ से भी कुछ साइक्लोन आते हैं और इसीलिए यहाँ पे बे ऑफ बंगाल में ज़्यादा स्ट्राइक हो जाते हैं साइक्लोन्स, ठीक है, क्योंकि पैसिफिक ओशन से सीधा बे ऑफ बंगाल में आते हैं, तो इसीलिए बे ऑफ बंगाल में यूजुअली ज़्यादा देखे जाते हैं, लेकिन इस बार ज़्यादा देखे गए हैं अरेबियन सी में, मतलब यूजुअल से ज़्यादा देखे गए हैं, लेकिन उसकी इम्पैक्ट ज़्यादा इंडिया पे पड़ा नहीं है। ओके, ये चीज़ आपको समझनी थी यहाँ पे। Then newspaper offer, new paper offers ways to curb suicide. तो देखो एक लैंसेट इंटरनेशनल जो है, देखो द लैंसेट, द लैंसेट एक ऑर्गेनाइजेशन है, इन्होंने एक रिपोर्ट जारी की, एक पेपर जारी किया है जिसमें ये बताया गया है कि सुसाइड का जो रेट है ना इंडिया में वो बहुत बढ़ रहा है, ठीक है। पहला चीज़ ये बताइए कि जो सुसाइड प्रिवेंशन स्ट्रैटेजी है उसकी बात की गई है इस पेपर में। दूसरी चीज़ बताई गई है कि सुसाइड रेट जो है इंडिया में वन ऑफ द हाईएस्ट है, वर्ल्ड में जितना भी टोटल सुसाइड रेट है उसमें इंडिया का जो सुसाइड रेट है वन ऑफ द हाईएस्ट है। दूसरी चीज़, इंडिया में सुसाइड करने वाले जो लोग हैं मेजॉरिटी उसमें विमेन एंड गर्ल्स हैं, ठीक है, विमेन एंड गर्ल्स हैं। और ये जो विमेन एंड गर्ल्स इंडिया में जो रेट है विमेन एंड गर्ल्स के सुसाइड करने का, दैट इज लगभग twice of the global rate, ठीक है, मतलब ग्लोबली जितनी विमेन और गर्ल्स सुसाइड करती हैं उससे double women and girls India में सुसाइड करती हैं पर ईयर। ओके, इसके बाद दूसरी चीज़ ये कही गई है कि इसमें यूथ भी शामिल है, ठीक है, यूथ भी विमेन एंड गर्ल्स के साथ शामिल है सुसाइड रेट को बढ़ाने में। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे कई सारे तरीकों का यूज़ किया जाता है, जैसे कि hanging is the most common method used for suicide. इसके अलावा अलग-अलग इसके लिए शॉर्ट मेजर्स बताए गए हैं, शॉर्ट टर्म मेजर्स, जैसे कि यहाँ पे हमको agriculture, judiciary, media, education, women's health और मेंटल हेल्थ के ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है, और साथ में हमको एक रियल टाइम डाटा प्रिपेयर करने की ज़रूरत है सुसाइड को लेकर। इससे रिलेटेड कुछ और चीज़ें हम डिस्कस कर लेते हैं। एनसीआरबी का डाटा है ये जो मैं आपको बता रही हूँ ना, एनसीआरबी का डाटा है 2020 का।
2021 का डाटा है ये, ठीक है। इसमें बताया गया कि सुसाइड जो है इंडिया में 10% से इंक्रीज हुआ है फ्रॉम 2019 टू 2020। तो पेंडेमिक का दौर था, उस टाइम पे देखा गया कि पेंडेमिक के दौर के टाइम पे सुसाइड रेट बढ़ गया 10% से। दूसरी चीज़, जो डेली वेज अर्नर्स हैं इनमें सुसाइड का रेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया, ठीक है। इसके बाद हाउसवाइफ थी, फिर सेल्फ एम्प्लॉयड पीपल थे, फिर फार्मर्स थे और उसके बाद रिटायर्ड लोग। तो इस तरह से मेजॉरिटी जो लोग हैं वो इस तरह से काम कर रहे हैं। डेली वेज अर्नर सबसे ज़्यादा सुसाइड की तरफ बढ़ रहे थे। स्टूडेंट्स का भी शेयर बढ़ा है, ठीक है, हाईएस्ट रहा है सिंस 1995। ऐसे स्टूडेंट जो सुसाइड कर लेते हैं उसके में जो शेयर है वो सबसे ज़्यादा रहा है अभी तक का, ठीक है। इसके बाद कॉजेज़ क्या हो सकते हैं? एक तो poverty can be a cause, ठीक है, unemployment can be a cause. इसके अलावा ड्रग अब्यूज़ या अल्कोहल अब्यूज़ जो है उसके कारण काफ़ी फ्रस्ट्रेशन, एंग्जाइटी, डिप्रेशन तरह का यहाँ पे डेवलप होता है लोगों के दिमाग में, ये भी एक रीज़न हो सकता है। इलनेस हो सकता है, फैमिली प्रॉब्लम्स हो सकती है। स्टूडेंट्स में जो सुसाइड रेट्स देखे जा रहे हैं उसका एक बड़ा कॉज जो बताया जा रहा है वो है रिलेटिवली लॉन्गर टर्म प्रोस्पेक्ट्स, कि वो अपने करियर में या किसी एजुकेशनल एग्जाम में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए, वो एक कारण हो सकता है, ठीक है। अब इनिशिएटिव्स क्या क्या लिए गए हैं, तो एक है मेंटल हेल्थ केयर एक्ट, दूसरा है किरण। किरण क्या है? किरण एक ministry of social justice and empowerment का टोल फ्री हेल्पलाइन है। इस पे आप कॉल कर सकते हैं अगर आप यहाँ पे डिप्रेशन, एंग्जाइटी, स्ट्रेस फेस कर रहे हैं, सुसाइडल थॉट्स फेस कर रहे हैं तो। इसके अलावा एक मनोदर्पण इनिशिएटिव है। ये मनोदर्पण इनिशिएटिव जो है ये कोविड के कोविड पेंडेमिक के दौरान ही ये लॉन्च किया गया था। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने इसको लॉन्च किया है। और बेसिकली इस इनिशिएटिव का काम क्या था कि आप यहाँ पे कॉल कर कर अपनी काउंसलिंग ले सकते हैं अगर आपको इस तरह के किसी भी तरह के थॉट्स आ रहे हैं, सुसाइडल थॉट्स, तो आप यहाँ पे काउंसलिंग ले सकते हैं। और बेसिकली फैमिली को, इंडिविजुअल को डिप्रेशन से दूर रखना ड्यूरिंग द पेंडेमिक एरा, ये काम था इस मनोदर्पण इनिशिएटिव का। ऑलराइट, आगे बात करते हैं हम नेक्स्ट इशू की। Democracy does not happen by accident, ये कहा है यहाँ पे यूएस के प्रेसिडेंट ने, ठीक है। तो देखो यहाँ पे पहली चीज़ ये कही गई है कि यूएस में एक समिट ऑर्गेनाइज की गई है जिसका नाम है Democracy summit, ठीक है, Democracy summit. ये जो Democracy summit है इसमें यूएस ने लगभग हंड्रेड डेमोक्रेटिक कंट्रीज को इन्वाइट किया, जिसमें इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया, ठीक है। इसमें ये कहा गया है कि पहली चीज़ तो ये बता दूं मैं, इसमें ये कहा गया है कि यूएस जो है यहाँ पर डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को ज़्यादा फोकस कर रहा है और कुछ मेजर मेजर जो बातें कही है पहले मैं वो बता देती हूँ। तो पहली चीज़ ये बताइए कि डेमोक्रेसी एक्सीडेंट से नहीं आएगी, डेमोक्रेसी के लिए आपको एफर्ट्स करने पड़ेंगे, ये चीज़ यहाँ पर डिस्कस हुई है। दूसरी चीज़ ये कि हमको किन प्रिंसिपल्स के लिए खड़े रहना चाहिए। देखो ये आर्टिकल ना आपको मेन्स के लिए कई सारे फॉर्डर पॉइंट्स दे देगा, जैसे कि यहाँ पे बोला है कि हमको जस्टिस के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, free speech, free assembly, free press, freedom of religion और इनहेरेंट ह्यूमन राइट्स के लिए यहाँ पे खड़ा रहना चाहिए। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे हमको आर्म्स को, यहाँ पे ज़रूरी नहीं कि हम आर्म्स एंड एम्यूनिशंस के थ्रू ही अपने आप को डेमोक्रेटिक कहलाएं, हम अपने एक्शंस के थ्रू भी यहाँ पे डेमोक्रेटिक हो सकते हैं। हम यहाँ पे अथॉरिटेरियनिज्म को जब कॉम्बैट करें, जब हम करप्शन को फाइट करें, जब हम ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करें, इन तीन थीम्स को जब हम फॉलो करें, किन तीन थीम्स को? करप्शन को कम करना, ठीक है, ह्यूमन राइट्स को प्रमोट करना और इसके अलावा अथॉरिटेरियनिज्म को यहाँ पे प्रमो कर्ब करना, ये जब तीन चीज़ों के ऊपर आप फोकस करोगे तब आप एक्चुअल में डेमोक्रेटिक कंट्री कहलाओगे, ठीक है। इसके लिए यूएस ने लगभग 424 मिलियन डॉलर्स का एक प्रोजेक्ट भी लॉन्च किया है, जिसमें basically transparency, free independent media, इसके लिए यहाँ पे यूएस इन्वेस्ट करेगा। इसके साथ साथ यहाँ पे यूएस ने ये भी बोला है कि मल्टीलेटरल एफर्ट्स की तरफ भी हम बढ़ सकते हैं, मीडिया के मल्टीलेटरल एफर्ट्स के लिए, ठीक है, इंटरनेशनल मीडिया के लिए। डेमोक्रेसी जो है हमारी सबसे ज़्यादा इंश्योर होगी जब हम मीडिया को फ्री करेंगे, ठीक है, मीडिया के ऊपर जो कर्व्स हैं वो ना लगाएं। इसके लिए यूएस एक फंड भी लेके आई है जिसका नाम है एंटी, एक तो देखो इसका नाम है डिफेमेशन, डिफेमेशन डिफेंस फंड, ठीक है। डिफेमेशन डिफेंस फंड में क्या होगा कि कोई भी जर्नलिस्ट मान लो कि कोई काम करता है, ठीक है, कोई भी जर्नलिस्ट कोई एक्सपोज करता है किसी स्कैम को, तो उसके ऊपर ये चार्जेस लगाए जाते हैं या उसको थ्रेट दिए जाते हैं कि हम आपके ऊपर डिफेमेशन का केस लगाएंगे, ठीक है। तो इस डिफेमेशन के केस के थ्रू, केस से उनको बचाने के लिए ये डिफेमेशन डिफेंस फंड लाया गया है, सो दैट जर्नलिस्ट जो है वो अपना काम कर सकें प्रॉपर तरीके से। ऑलराइट, इसके अलावा यहाँ पे कुछ और कमिटमेंट्स भी किए गए हैं कि हम करप्शन को काउंटर करने की कोशिश करेंगे, अकाउंटेबिलिटी लाने की कोशिश करेंगे। इसके लिए यहाँ पे दो तीन और समिट्स लाई गई हैं, जैसे कि ओपन गवर्नमेंट पार्टनरशिप, इसमें इंडिया ने पार्टिसिपेट नहीं किया। इसके अलावा ह्यूमन राइट के लिए यहाँ पे universal human right periodic review लाया गया है, जिसमें सभी कंट्रीज ने अपना पीरियोडिक रिव्यू किया है। तो कुल मिला के ये जो पूरा चीज़ हो रही है ये किस चीज़ को लेकर हो रही है, तो देखो यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बिल लाया गया है, build back better, voting rights, ये सब चीज़ें जो लाई गई है ये बताने के लिए लाई गई है कि यूएस जो है एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, ठीक है। और यूएस यहाँ पे क्या नोशन पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहा है, तो देखो यूएस यहाँ पे एक नोशन पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहा है कि चाइना एंड रशिया ये दोनों डेमोक्रेटिक कंट्रीज नहीं हैं और इसीलिए इनको इन्वाइट भी नहीं किया गया, ये कम्युनिस्ट कंट्रीज हैं, ठीक है। और यहाँ पे जैसे कि कोल्ड वॉर में क्या हुआ था, कोल्ड वॉर में आइडियोलॉजीज के बीच में वॉर थी, ठीक है, एक तरफ था कैपिटलिज्म, एक तरफ था कम्युनिज्म। अब वहीं पे एक तरफ है डेमोक्रेसी, एक तरफ है कम्युनिज्म, ठीक है। तो ये चीज़ हो रही है अब, और इंडिया ने इसको पार्टिसिपेट किया है। साउथ एशिया से सिर्फ तीन कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया, जिसमें से इंडिया एक थी। पाकिस्तान ने पार्टिसिपेट नहीं किया, क्यों? क्योंकि चाइना ने, ऐसा एलिगेशन है कि चाइना ने इनको डराया धमकाया था कि आप इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ठीक है। तो चाइना और रशिया ने भी पार्टिसिपेट नहीं किया, पाकिस्तान ने भी पार्टिसिपेट नहीं किया। पाकिस्तान ने ये कहा कि हम यहाँ पे पार्टिसिपेट इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम कोई और मौका देख के अच्छे से पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। तो समझ रहे हो पूरा जो जियोपॉलिटिक्स जिस तरह से चल रहा है, चाइना को यहाँ पे काउंटर करना चाह रहा है यूएस हर तरह से, जियोपॉलिटिक्स में, ठीक है, जियोपॉलिटिक्स में डेमोक्रेटिकल वैल्यूज के थ्रू, उसके बाद Economy में ट्रेड वॉर के थ्रू, ऑलराइट। फिर जैसे हमने देखा अभी स्पोर्ट्स में भी कर रहा है, ठीक है, जैसे कि बीजिंग ओलंपिक्स को बॉयकॉट करने की बात की है यूएस ने, तो इस तरह से पूरी पॉलिटिक्स चल रही है, जियोपॉलिटिक्स। ओके, आगे बात करते हैं। एक कल का क्वेश्चन था, आप में से ही किसी ने पूछा था regarding endemic, epidemic and pandemic, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो देखो एंडेमिक क्या होता है कि जब कोई छोटी सी कम्युनिटी है उसमें कोई डिसीज पैदा होता है, कोई डिसीज पनपता है, ठीक है, The disease is present in a community at all times but in a relatively low frequency. तो मान लो कि कोई एक छोटी सी कम्युनिटी है जहाँ पे uh, कि कोई डिसीज है और वो ऑल टाइम वहाँ पे रहता है, ठीक है, पर बहुत ज़्यादा इन्फेक्शियस नहीं है, बहुत ज़्यादा फैलने वाली कैपेबिलिटीज़ नहीं है, तो उस केस में वो एंडेमिक होगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हो इस मैप में, ठीक है। तो इस ऐसे छोटी छोटी जगहों पे थोड़ा बहुत पनपता है और वहाँ पे हमेशा एग्जिस्ट करता है इस माइल्ड फॉर्म में, तो वो होता है एंडेमिक। एपिडेमिक कहाँ होता है? जब सडन और रैपिड स्प्रेड होने लग जाए इन्फेक्शियस डिसीज का within a short period of time affecting a large number of people within a group और रीजन। तो देखो मान लो कि जैसे यहाँ पे यहाँ पे बहुत ज़्यादा फैलने लग गया कोई डिसीज है, ठीक है, लेकिन एक रीजन तक रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है, लेकिन ट्रांसमिशन बहुत ज़्यादा हो रहा है तो एपिडेमिक। और अगर ग्लोबल लेवल पर ये फैलने लग जाए तो ये बन जाता है पेंडेमिक, ठीक है। जैसे कि कॉन्टिनेंट्स को या फिर पूरे वर्ल्ड को ये कवर कर ले तो बन जाता है पेंडेमिक। तो कोविड क्या बन गया है अब? एक पेंडेमिक बन गया है, समझ गए। तो ये है डिफरेंस इसके बीच में।